तेरी रहमत के साए से मैं कैसे बदगुमा जाऊं, अगर तू भी ना मेरा हाथ थामे तो कहाँ जाऊं। बस इतना सा करम कर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। भाई तुम हर रोज फैक्ट्री लेट पहुंचते हो, वक्त की कदर नहीं करोगे तो वक्त तुम्हें पीछे छोड़ देगा। और वैसे भी फिर वर्कर्स अपनी मनमानियां करते हैं, किसी की बात नहीं सुनते।
अपना बिजनेस है, जब चाहे जाऊं जब चाहे ना जाऊं, क्या फर्क पड़ता है?
फर्क तो पड़ता है। मुझे देख लो, इस उम्र में भी सुबह नौ बजे मैं अपनी फैक्ट्री के गेट पे होता हूँ।
वक्त बदल चुका है, आप सेठ हैं और I am sorry आज तक आपको सेठ बनना नहीं आया।
ये बात तो ठीक कही है तुमने, मुझे वाकई सेठ बनना नहीं आया और ना ही मैं बनना चाहता हूँ, इसलिए कि इस फैक्ट्री की एक एक ईंट मैंने अपनी मेहनत से जोड़ी है और मैं आज भी उसी जज्बे के साथ काम कर रहा हूँ।
अब वो आपकी शुरुआत ना एक बहुत छोटे काम से हुई थी, लेकिन मेरी शुरुआत एक बहुत बड़ी फैक्ट्री से हो रही।
बात को समझने की कोशिश करो, मेहनत करोगे तो फैक्ट्री एक से चार हो जाएंगी, तुम्हारे ही काम आएंगी ना। आखिर इस बिजनेस को तुमने ही संभालना है।
तो प्लीज मुझे मेरे तरीके से चलाने देना, आप क्यों रोकते मुझे? और वैसे भी अब बच्चा नहीं रहा हूं मैं।
सॉरी, जब दिल चाहे आ जाना यार।
इतनी बातें सुना दी और करें जब दिल चाहे आ जाना।
ये लीजिए अहमद साहब।
बहुत शुक्रिया इकबाल साहब, इससे तो यकीनन बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी और अल्लाह आपकी नेकियों में भी इजाफा फरमाएगा।
अहमद साहब, मदद तो आपने हमारी की है जनाब, वरना देखिए ना, ये चंद ईंटों से शुरू किया हुआ मदरसा, ये यतीम खाना, आज उसकी शाखें अंदरून शहर तक पहुंच गई हैं, तो मदद तो आपने की है।
हर कोई आप जैसा दिल नहीं रखता इकबाल साहब।
मेरे मुर्शिद कहा करते थे कि तुम अल्लाह के दिए में से दूसरों को देते हो, मेरा अपना तो कुछ भी नहीं है सिवाय उस तौफीक के जो उसने अता फरमाई।
अल्लाह आपकी तौफीक कायम रखे।
आमीन।
हेलो,
ये क्या किया है तुमने?
क्या हुआ?
क्या मतलब क्या होगी? कार्ड कहाँ है मेरा?
मेरे पास है। क्यों?
तुमने कितने पैसे खर्च किए?
सिर्फ चार पांच सूट लिए हैं और कुछ ग्रोसरी की है बस।
एक लाख रुपए की शॉपिंग कौन करता है, वो भी एक दिन के अंदर यार।
मैं करती हूँ। और मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि तुम मुझसे जरा जरा सी बात का हिसाब लोगे अब।
ये जरा से पैसे, पूरे एक लाख रुपए उड़ा चुकी हो तुम यार।
इससे अच्छा तो मैं किसी अठारह ग्रेड के ऑफिसर से शादी कर लेती, कम से कम बात बात पे मुझे अब्बा जी को हिसाब तो ना देना पड़ता। पता नहीं किन कंजूसों में फंस गई हूँ मैं।
अच्छा अच्छा सुनो सुनो प्लीज, I am sorry, अपना मूड तो खराब नहीं करना।
मेरा मूड सिर्फ उस वक्त ठीक होगा जब तुम मुझे एक लाख और दोगे शॉपिंग के लिए।
क्या? ए, एक लाख रुपए और?
हाँ, इतने पैसे तो मैं अपने घर में एक हफ्ते में खर्च देती हूँ। अब प्लीज ये मत कहना कि अब्बा जी नहीं मानेंगे।
Hello hello,
और चले बिस्मिल्लाह कीजिए ना जी। अरे शुरू कीजिए।
वो जो काम था वो हो गया।
सर वो देख देखें अपने वालिद साहब, नौकरों को बाप बना के रखा हुआ है।
अब्बू भी ना, बुढ़ापा आता जा रहा है और इनको बस अकल नहीं आ रही है।
सर सब मजाक उड़ाते हैं, मुझसे फोन कर करके पूछते हैं कि इकबाल साहब को क्या हो गया, नौकरों के साथ आजकल खाना खा रहे हो। सर प्लीज समझाएं इन्हें, बिजनेस कम्युनिटी में हमारी फैक्ट्री के लिए इस तरह की बातें अच्छी नहीं है सर।
ठीक कह रहे हैं आप, मैं करता हूं बात इनसे। अब्बू मुझे आपसे कुछ कहना है।
हाँ बोलो,
मुझे ना फैक्ट्री में बेकायदगी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। हर ओहदे का एक प्रोटोकॉल होता है।
क्या हुआ?
क्या मतलब क्या हुआ? आप ये हर वक्त क्या फैक्ट्री के वर्कर के साथ बैठकर खाना खा रहे होते हैं? फैक्ट्री के मफाद में ठीक नहीं है ये, मजाक उड़ाते हैं वो सब हमारा।
गलत बात है
जी
लोगों का मजाक उड़ाना गलत बात है।
अब्बू, ये दुनिया है और हमें इस दुनिया में इस दुनिया के उसूलों के साथ ही चलना है।
मेरे लिए दुनिया के उसूल वो हैं जो मेरे अल्लाह ने और उसके रसूल ने तय की। रही बात वर्कर्स के साथ बैठकर खाना खाने, तो इस तरह मुझे उनकी तकालीफ का पता चलता है, उनके दुख सुख में शामिल होने का मौका मिलता है। और सच ये है मियाँ कि इसी वजह से न कभी मेरी फैक्ट्री में मजदूरों ने हड़ताल की और ना ही कोई बेजा मुतालबात।
मुद्दा ये नहीं है।
जिस दिन वर्कर्स के जूतों में पांव डालोगे तुम्हें खुद ही अंदाजा हो जाए। बेटा ये बातें मैं तुम्हें इसलिए समझाता हूं, मेरे बाद इस फैक्ट्री का सारा निज़ाम तुमने ही संभालना।
अब्बा जी, आपकी पसंदीदा इलायची वाली चाय।
बहुत शुक्रिया बेटा, जीती रहो, खुश रहो।
जी
thank you बेटा।
वैसे सच में क्या कमाल की दावत थी ना, क्या अरेंजमेंट से क्या खाना था। क्यों अब्बू, आपको पता है स्पेशल शेफ से बनवाया था, और उस शेफ के रेस्टोरेंट के बाहर ना लोगों की लाइन लगी होती है, जगह ही नहीं होती जाने की। क्यों? और सिर्फ मेरी एक कॉल पे ना उसने ये सब कुछ अरेंज किया है। और सच पूछे ना, इस सब के पीछे युसरा की मेहनत थी। Thank you Yusra. अब तुम खुद देखना, हमारा जो सर्कल है ना, उसके अंदर हमारी इस दावत की धूम मचेगी, गूंज होगी। और मैं चाहता भी यही हूं कि फारिस के नाम की धूम मचे, सबको पता होना चाहिए। क्यों?
मिसेस रहमान ने तो जलन के मारे खाना ही छोड़ दिया जब उन्हें पता चला कि शेफ फारिस के फ्रेंड हैं।
<laughs> तो होना ही था।
खाना तो बहुत अच्छा था बेटा, लेकिन क्या ही अच्छा होता अगर घर का खाना होता तो। देखो ना, जब आप घर पे दावत करते हो तो खाना घर में बनाना चाहिए, उसमें एक अपनाइयत होती। रेस्टोरेंट से तो इंसान हर रोज जाकर खाना खा ही लेता।
आप ही कहते हैं ना कि मेहमानों को अच्छा खाना खिलाना चाहिए, फिर क्या होगी?
मेहमानों की बहुत खिदमत करनी चाहिए, मेहमान तो अल्लाह की रहमत होते हैं। और युसरा का दिल बहुत अच्छा है, लेकिन ये जो ख्वाहिशात होती हैं ये मुट्ठी में बंद रेत की तरह होती हैं, धीरे धीरे हाथ से फिसलती रहती हैं और बिलाखिर हाथ खाली हो जाता है।
फारिस, क्या हो गया? आप इस तरह उठ के क्यों आ गए?
यार हद कर दी यार उन्होंने। इस घर में ना अब उनकी मर्जी के बगैर ना कोई जी सकता है और ना ही कोई कुछ कर सकता है।
Calm down. ये भी नहीं सोचा कि इस तरह से उठ के आएंगे तो अब्बा जी नाराज होंगे।
तो यार और क्या करूं यार, नहीं समझ आती उनकी एक बात। उनको ये समझना पड़ेगा कि उनका जमाना गया, अब अब हमारा दौर है।
आप बहुत ज्यादा जज्बाती हैं। ये तो सोच लेना था कि बिल अब्बा जी के पास ही आएगा। फिर
बिल? कौन सा बिल? कहाँ का बिल?
खाने का बिल। थोड़ी बहुत पेमेंट मैंने कर दी थी, पता नहीं क्यों कार्ड डिक्लाइन हो रहा था। बिल अब्बा जी के हाथ लगने से पहले उनसे सॉरी कर लें, बल्कि कुछ रकम भी मांग लें।
ये जो पॉकेट मनी मिलती है आपको कितने, चार लाख, उन्हें कहें कि ये दस लाख करते हैं, एक ही बार बात खत्म करते हैं, ताकि हम लोग अपने एक्सपेंसेस खुद तो उठा सकें, हमें बार बार किसी से यूं मांगना ना पड़े, हम किसी को जवाब देना हो।
दस लाख। ये सब कुछ मेरा ही है ना, ये सब कुछ मुझे ही मिलेगा। मेरी बीवी मेरी जिम्मेदारी है। कल को बच्चा होगा, आप क्या चाहते हैं? छोटे छोटे काम के लिए आप क्या गया हाथ फैलाऊं कि आप मुझे पैसे दे दें, मेरे खर्चे पूरे हो जाएं?
ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला।
हम्म, thank you.
अब्बू मुझे आपसे बात करनी,
हाँ
बेटा सुबह में कर लेंगे ना बात।
अरे करने दो ना बात उसे। हाँ बोलो बेटा।
मेरे पैसे बढ़ा दें।
पैसे बढ़ाते? तुम्हें चार लाख जेब खर्च मिलता है, कम है? कितने होने चाहिए?
जी हाँ कम है, कम से कम दस लाख रुपए होने चाहिए।
दस लाख रुपए? मतलब इतना पैसा क्या करना है तुमने?
अब्बू मेरी फैमिली है, उसका खर्चा है।
क्या खर्चा है फारिस? खाना घर में बनता है, हम सब मिलके खाते हैं। यूटिलिटी बिल्स जो है वो सारे मैं अदा करता हूं, ना तुम्हें बिजली का बिल, ना गैस का बिल, ना पानी का बिल। हत्ता कि तुम्हारे पेट्रोल, तुम्हारे तुम्हारे फ्यूल के तमाम अखराजात जो है, गाड़ी की मेंटेनेंस तक फैक्ट्री से जाती है। फिर भी तुम्हें चार लाख रुपए कम लग रहे हैं। और अगर किसी की सैलरी फैक्ट्री में चालीस हजार रुपए कर दूं तो तुम कहते हो कि आपने बहुत बढ़ा दी है इसकी तनख्वाह।
क्या हो गया है अब्बू आपको? आप ये सब कुछ मेरा ही है ना, ये सब कुछ मुझे ही मिलेगा। मेरी बीवी मेरी जिम्मेदारी है। कल को बच्चा होगा, आप क्या चाहते हैं? छोटे छोटे काम के लिए आप क्या गया हाथ फैलाऊं कि आप मुझे पैसे दे दें, मेरे खर्चे पूरे हो जाएं? और क्या कहा आपने? आप मेरा मुआवजा एक एक मामूली से वर्कर से कर रहे हैं, क्यों?
अच्छा ओके, काम डाउन। कल अकाउंटेंट से मिल लेना, उसको बता दूंगा मैं। तुम्हारा जेब खर्च छह लाख रुपए कर देते हैं भाई। मेरा ख्याल है ये तो काफी है फारिस, काफी है।
ठीक है।
तो होती है।
अरे क्या सुनो तो,
आप हमेशा मेरी मदद करते हैं।
<laughs> इसमें मदद वाली कौन सी बात? तुम मेरा इतना ख्याल रखती हो, मेरे जूते, कपड़े, खाना पीना, मैं क्या तुम्हारे लिए दो अंडे नहीं फेंट सकता?
<laughs> हाँ, लेकिन इसमें हरी मिर्च मिसिंग है।
हरी मिर्च मिसिंग है तो अभी डाल लेते हैं जी। ये ले।
क्या चाहिए अब्बा जी?
हाँ बेटा, मुझे हरी मिर्चें चाहिए, ऑमलेट बना रहा हूँ।
अब्बा जी मेरे होते हुए आप काम करेंगे अच्छा नहीं लगता।
अच्छा चलो दे दो। ऐसा ऑमलेट खिलाऊंगा कि सारे उंगलियां चाटते रह जाएंगे।
सही कह रहे हैं, तुम्हारे अब्बू बहुत अच्छा ऑमलेट बनाते हैं।
जी स्पेशल रेसिपी है ऑमलेट की मेरे पास। मैं ये क्या है?
जी वो मैंने देखा नहीं।
इतना खाना डस्टबिन में फेंका हुआ, मतलब हम इससे नाश्ता कर सकते थे। अच्छा चलो, अगर नहीं खाना था किसी ने तो घर में जो काम करती हैं उनमें से किसी को दे देना था, उनके बच्चे खा लेते, किसी के मुंह में चला जाता, किसी का पेट भर जाता। और इतना खाना जाया करना तो अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है। ये क्या है?
वो मैंने देखा नहीं।
आइंदा ख्याल रखना।
अब्बू इटली वाली कंपनी से जिनसे बात चल रही थी ना, वो हमारे साथ काम करने में इंटरेस्टेड हैं।
Great news. ये सब अल्लाह ताला की करम नवाजी है बेटा, और तुम्हारी मेहनत का नतीजा है।
अब्बू ये सब आपकी दुआओं से हुआ है। I am very excited. हाँ लेकिन पेपर साइन करने के लिए मुझे इटली जाना हो।
बिल्कुल जाओ भाई, तुमने इतनी मेहनत की है, अब मैं तुम्हारी तरक्की के रास्ते में तो नहीं आ सकता ना।
Thank you अब्बू। एक और बात ये कि वो दरअसल
खुदा खैर करे।
क्या हो गया?
चलो देखते हैं।
सर, सर, सर वो रफीक,
क्या हुआ, क्या हो गया रफीक को?
उसका हाथ कटर में आ गया।
अल्लाह रहम करे। आओ चलो देखते हैं, एम्बुलेंस को कॉल करो फारिस।
जी अब्बू।
फारिस, मैं तुम्हें तुम्हारे मुस्तकबिल के ख्वाबों से नहीं जगाना चाहता था, लेकिन इमरजेंसी है।
आप वो मैं अब्बू बस।
ये मैं वो छोड़ो, रफीक के हाथ से बहुत ज्यादा खून बह रहा है, इससे पहले कि खून ज्यादा वेस्ट हो जाए, एम्बुलेंस को आने में शायद देर लग जाए, तुम अपनी गाड़ी पे उसे हॉस्पिटल ले जाओ।
क्या अपनी गाड़ी?
उर्दू में बात कर रहा हूं बेटा, किसी और जबान में नहीं जो तुम्हारी समझ में नहीं आई है।
लेकिन अब्बू गाड़ी गंदी हो जाएगी उसके खून से।
क्या मतलब है तुम्हारा गाड़ी गंदी हो जाएगी? तुम्हारी गाड़ी उसकी जिंदगी से, उसके हाथ से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यह मत भूलो कि आज इन मजदूरों की मेहनत की वजह से ही तुम ये गाड़ी ड्राइव कर रहे हो। लाओ मुझे दो।
क्या
चाबी मांग रहा हूं, तुम नहीं जा सकते तो मैं ले जाता हूं।
नहीं, आप, आप परेशान क्यों हो रहे हैं? मैं मैं लेकर जाता हूं। पता है अब्बा जी ने क्या किया?
अब क्या कर दिया?
आज उनकी वजह से मेरी पूरी गाड़ी गंदी हुई है। ढाई घंटे लगे गाड़ी को साफ करवाए, मगर खून की स्मेल मनहूस गाड़ी से जा ही नहीं रही है, वो भी सिर्फ उस वर्कर की वजह से। उस
वो सच में अब्बा जी ने ऐसा किया?
हाँ।
अच्छा ना छोड़ें इन बातों को, मुझे इटली वाली डील का बताएं। अब्बा जी से आपने बात की? जब आप इटली जाएंगे तो मैं भी साथ जाऊंगी।
कहाँ बात की यार, कहाँ से बात होती। हाँ लेकिन उनका आज मूड बहुत अच्छा था, उनसे बात करने लगा, ये हादसा हो गया और ऊपर से मेरी नई गाड़ी भी बर्बाद हो गई।
मैं अपनी अम्मी को भी बता चुकी हूँ कि हम लोग वर्ल्ड टूर पे जा रहे हैं, वापसी में उम्रा करते आएंगे। आजकल का यही फैशन है, सारे सेलिब्रिटीज भी यही कर रहे हैं।
अरे बाहर में जाए सारे सेलिब्रिटीज यार, यहाँ गाड़ी खराब हो गई और तुम वर्ल्ड टूर। अब तो वो पता चला ना तो ये जो इटली वाला प्लान है ये भी कैंसिल हो जाएगा।
आपने मुझसे प्रॉमिस किया था, मैं सबको बता चुकी हूँ कि मैं वर्ल्ड टूर पे जा रही हूँ।
मैं भी ना। अरे हाँ अच्छा बात सुनो बात सुनो, मैंने मैंने किया था प्रॉमिस और मैं अपना प्रॉमिस पूरा करूंगा। हाँ लेकिन अब्बा जी के जीते जीते हुए मुमकिन नहीं है।
तो मार दें।
क्या?
नहीं, मेरा ये मतलब।
क्या कहा तुमने? क्या कहा तुमने? तुमने सुना है तुमने जो कहा है?
मेरा वो मतलब
बीफ की तुम
मेरा वो मतलब नहीं था।
तो क्या मतलब था तुम्हारा?
मेरा मेरा मतलब ये था कि आप इंडिपेंडेंट हो जाएं ताकि अब्बा जी की रजामंदी का मसला ही ना रहे। अभी हमारी एज है ना लाइफ एंजॉय करने की, बुढ़ापा आते देर नहीं लगती, इंसान इसी यंग एज में ही अपनी लाइफ एंजॉय करता है।
बस बस, आज कह दिया, आइंदा नहीं।
मुझे फारिस से कोई अच्छी उम्मीद नहीं है, खास तौर पे कल वाले वाक़े के बाद। और मुझे शदीद परेशानी है कि मेरे बाद ये मदरसा और यतीम खाना कौन चलाएगा, कौन है जो इन बच्चों के सर पे शफ़क़त का हाथ रखेगा। मुझसे कहीं ना कहीं कोई गलती हुई है, मैं फारिस की तरबियत कुछ ठीक से कर नहीं पाया। सोचता हूँ कि क्या जवाब दूंगा उसको।
इकबाल साहब, करम करके फल अल्लाह पे छोड़ दिया करते हैं। अरे कोई हैसियत ही नहीं है सच पूछो तो फैक्ट्री में। नाम का मालिक हूं, फारिस मालिक, लेकिन असली असली मालिक ये हैं।
तो फिर
फिर क्या यार,
ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला।
भाई ये सब तुम्हारी मेहनत और अल्लाह ताला की करम नवाजी से हुआ है। आओ चल के सबको बताते हैं कि हमारी मेहनत रंग ले आई।
एक मिनट, हमारी?
हाँ हमारी, हम सब की।
I am sorry अब्बू, ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ मेरी मेहनत का नतीजा है और वो मैं इन सब के साथ नहीं बांट सकता हूं। ये सब कुछ ना रात दिन की मेहनत का फल है और वो भी मेरा।
एक बात समझ लो फारिस, रिज़्क हमेशा बांटने से बढ़ता है और दिल से निकली हुई दुआ बगैर कहे कबूल होती है।
हाँ लेकिन ये जो कुछ है ना, ये मेरा पूरा आसमान है, इस पे सिर्फ और सिर्फ मेरी हुकूमत रहेगी बस।
हुकूमत सिर्फ मेरे अल्लाह की है, उसी की होती है। हम तो उसकी दी हुई नेमतों के अमीन हैं। सो जिसकी जो अमानत है उसे पहुंचाओ।
I am sorry, ये मुझसे नहीं होगा। और वैसे भी हम वर्कर्स को उनके हिस्से का हक देते हैं ना, अच्छी सैलरी देते हैं, वो भी दूसरी फैक्ट्रियों से ज्यादा। फिर अब क्या चाहिए उन्हें?
फारिस मियाँ, तुमने अल्लाह के दिए हुए में से आगे देना, तो फिर इसमें हिचकिचाहट कैसी और क्यों?
अब्बू मैंने आपकी हर बात ना फर्ज की तरह मानी, आपकी हर बात पे लब्बैक का है, लेकिन ये जो आप कह रहे हैं ना, ये मुझसे नहीं होगा। और वैसे भी अगर ये सब कुछ किया, जो हमारा प्रॉफिट मार्जिन है ना, वो वही पुराने रेशो पे आके खड़ा हो जाएगा।
मैंने तुम्हें समझाकर अपना फर्ज अदा किया, अब मैं अपने रब का फर्ज अदा कर लूं। और जो कुछ मैंने कहा उस पर अमल होना चाहिए।
आपने फिर टेंशन लेनी शुरू कर दी है। डॉक्टर ने आपको सख्ती से मना किया था ना, कोई भी स्ट्रेस नहीं लेना है। और अब तो अच्छा टाइम आ रहा है, आपकी औलाद की औलाद देखने का मौका मिल रहा है और फारिस भी अपनी जिम्मेदारी अच्छे से निभा रहा है।
तो तुम मुझे ये बताना चाह रही हो कि इस दुनिया से अब मेरा काम तो हो गया ख़त्म, इसलिए अब मुझे तो वापस चले जाना चाहिए।
अल्लाह ना करे इकबाल साहब, कैसी बातें कर रहे हैं आप। अल्लाह आपका साया हमारे सरों पे सलामत रखे। अब तो आपको दीनी काम करने का मौका मिल रहा है। आप यही चाहते थे ना मदरसे यतीम खानों की शाखें और खोलने के बारे में?
हाँ, मगर फारिस के बारे में सोचता हूँ, वो तो अपना कुछ भी किसी गरीब के साथ शेयर करने को तैयार नहीं, वो नहीं बांटना चाहता, किसी यतीम के सर पे हाथ नहीं रखना चाहता।
मैं समझ रही थी अब्बा जी आपकी मेहनत की कदर करेंगे, लेकिन वो तो सब कुछ बांटने में लगे। ठीक है, अपना कमाया बांटा, हक है, मगर आपकी कमाई पे कब से सबका हक हो गया? हाँ
तो क्या करूं?
फारिस, ऐसे तो ये मेरी औलाद का हक मार देंगे, सब दूसरों में बांट देंगे। फारिस मैं बता रही हूँ, अपने साथ तो ये ज्यादती बर्दाश्त कर रही हूँ मैं, लेकिन अपने बच्चे के साथ नहीं करूंगी।
I am sorry यार, अपनी जिंदगी में तो ये हर किसी ऐसा नहीं होने देगी। तुम्हें पता है एक एक डॉक्यूमेंट पे नजर रहती है इनकी कि कब फैक्ट्री में क्या हो रहा है, कब क्या मिल रहा है। और वो वो जो मैनेजर है शाहिद, उससे भी क्या गुजरा हूं मैं उनकी नजर में। उसकी हर बात मानेंगे लेकिन मैं जो कहूंगा नहीं मानेंगे। पता नहीं क्या है इन्हें मुझसे। वर्कर्स से भी वर्कर्स से भी नीची हैसियत है मेरी। अरे कोई हैसियत ही नहीं है सच पूछो तो फैक्ट्री में। नाम का मालिक हूं, फारिस मालिक, लेकिन असली असली मालिक ये है।
तो फिर
फिर क्या यार, मरते भी तो नहीं है ना कि जिंदगी में मेरे सुकून आ जाए, कि मरे एक तरफ हूं।
कुछ फैसले वक्त पे नहीं छोड़े जा सकते।
ये रही मेरी अमानत, मेरी जिंदगी तक आपके पास ही रहेगी।
बहुत बड़ा बोझ डाल रहे हैं आप हमारे कंधे पे।
आप दोनों गवाह रहिएगा, और यही अल्लाह का हुक्म भी है। ये अहमद भाई,
ये क्या है इकबाल साहब?
मैंने अपने तमाम मुश्किल फैसले अपनी ज़िंदगी में ही कर लिए हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरे जाने के बाद मदरसे या यतीम खाने के काम में कोई रुकावट पैदा हो। मैंने इसकी इंस्ट्रक्शंस अपने वकील को भी दे दी हैं और आप दोनों भी इसके गवाह हैं। अब मुझे लगता है कि मैंने अपने सारे ज़रूरी काम निपटा दिए।
माशाअल्लाह आप नेक आदमी हैं। इंसान की नेकियां उसके आमाल के पल्ले को भारी करती हैं और साथ ही उम्र में भी खैर बरकत होती है। अल्लाह आपको उम्र दराज़ अता फरमाए। आपने सही फैसला किया है। इंसान को ज़िंदगी में ही अपने मुश्किल फैसले कर लेने चाहिए। और इकबाल साहब, ये ज़िंदगी ये भी तो एक अमानत ही है, कब लौटा दी जाए, कब मांगी दी जाए।
बजा, बिल्कुल बजा।
अल्लाह ताला आपकी उम्र दराज फरमाए, आपके नेक अमाल को कबूल फरमाए। भाई बहुत अच्छा किया इकबाल साहब, अपनी ज़िंदगी में ही सारे फैसले कर लिए।
युसरा, युसरा, फारिस, युसरा, फारिस जल्दी से आओ, देखो तुम्हारे अब्बू को क्या हो गया।
क्या हो गया अम्मी?
फारिस, तुम्हारे अब्बू को पता नहीं क्या हो गया, आओ जल्दी
क्या हो गया? क्या? हाँ
देखो अपने अब्बू को आकर। सुबह मुझसे पहले उठ जाया करते और आज उठ ही नहीं रहे, मुझे डर लग रहे थे कुछ होता नहीं।
एक सेकंड मुझे चेक तो करने। अब्बू, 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 अब्बू,
इकबाल साहब, इकबाल साहब उठे ना, इकबाल साहब, इकबाल साहब आंखें खोले ना, आंखें खोले इकबाल साहब।
अम्मी
क्या हुआ?
अब्बू नहीं रहे।
नहीं नहीं इकबाल साहब, इकबाल साहब।
अम्मी, अम्मी, अम्मी,
अच्छी लग रही है ना?
बहुत ज्यादा। अब तुम खुश हो ना?
हम्म, वर्दा तो देख के चली जाएगी, उसकी डायमंड रिंग सॉलिटेयर नहीं है ना। Thank you Faris.
तुम्हें अंदाजा है पूरे सात लाख रुपए की तुम्हारी ये छोटी सी मुस्कुराहट पड़ी है मुझे।
अब्बा जी नहीं रहे अब, इसीलिए डरना छोड़ दें। अब ये सब हमारा है।
बस अम्मी जी की फिक्र खाई जाती है। उन्होंने खुद को एक कमरे में बंद कर लिया है, उनसे ठीक तरह मुलाकात ही नहीं हो रही, कोई बात ही नहीं हो रही। मुझे डर सा लग रहा है ऐसा ना हो कि अम्मी को भी कुछ हो जाए।
अच्छा हो ही जाए।
क्या तुम्हारा दिमाग ठीक है? तुम क्या कर रही हो, क्या बकवास कर रही हो? ये वो माँ है मेरी, और अब्बू की बात और थी युसरा, वो बहुत सख्त है, लेकिन
मेरा मतलब ये नहीं था,
क्या मतलब नहीं था तुम्हारा ये?
मैं सिर्फ इतना कहना चाह रही हूँ कि वो इद्दत में है ना, तो कोई उन पे हुक्म चलाने वाला नहीं है अब, इसीलिए बेचारी ऐसी हो गई है। आप हमेशा मेरी बात का गलत मतलब निकालते हैं।
दूसरे के हाथ को अपने बाप का हाथ समझ के उसको लूटने की कोशिश करना, यही है ना सोच। पहले अब्बू की जेब पे नजर थी तुम दोनों की, अब उठकर मेरी जेब पे नजर रखने लग गए हैं।
ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला।
अस्सलाम वालेकुम।
सलाम।
अस्सलाम बेटा, प्लीज बैठिए।
बेटा बहुत दिन हो गए, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे इकबाल साहब आज भी यहीं कहीं मौजूद हैं।
बहुत ज़्यादा कमी महसूस हो रही होगी आपको।
अबे कब तक जाओगे तुम लोग यहां से? हाँ, एक बात की ताजियत करने बार बार क्यों उठाकर आ जाते? अब्बा का वक्त आ गया था सो वो चले गए, तो तुम लोग भी जाओ।
एक अमानत थी।
अमानत? कैसी अमानत?
ये ये इकबाल साहब की वसीयत है, आप इसे एक बार देख लीजिए। इकबाल साहब ये चाहते थे कि ये वसीयत हमारे दरमियान आप देखें।
आप दोनों की मौजूदगी में? मगर क्यों? ऐसे भी अब्बू ने ये सब कुछ मेरे ही नाम किया होगा। और और क्या लिखा होगा इस वसीयत में?
फिर भी आप इसको एक दफा देख लें।
आप दोनों को अब्बू का दोस्त समझ के बहुत इज्जत दे रहा हूं मैं, और आप लोग तो उल्टा मेरे अब्बू बनना शुरू हो गए यहाँ पर, हैं?
इसमें जो भी कुछ है उसका आपको पढ़ना जरूरी है, और कल नहीं तो परसों आपको हमारे पास आना ही होगा।
क्या लिखा होगा इसके अंदर? हाँ, कारून का खजाना मेरे नाम कर दिया क्या?
ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बेटा, कारून का खजाना तो सदा थी, अल्लाह ऐसी दौलत से पनाह अता फरमाए। ऐसी बात नहीं करते बेटा।
हद हो गई है। जिसके पास होगा ना उसके तो ऐश थे ऐश, और वही वही अलमिया पुरानी सोच के दूसरों की जेब पे नजर रखना है, दूसरे के हाथ को अपने बाप का हाथ समझ के उसको लूटने की कोशिश करना, यही है ना सोच। पहले अब्बू की जेब पे नजर थी तुम दोनों की, अब उठकर मेरी जेब पे नजर रखने लग गए हैं।
चले चले मौलवी साहब, अब इससे ज्यादा हौसला अफजाई बर्दाश्त नहीं होगी मुझसे।
हाँ तो जाओ, रोका किसने?
मरहूम इकबाल साहब तो अपने आखिरत संवार गए, अल्लाह तुम्हारी खैर करे।
अल्लाह खैर करेगा। चले शाबाश, मेहरबानी करें, जाए।
पता नहीं क्या सब।
और हाँ, आइंदा मत आना इधर। मुंह उठाकर आ जाते हैं भिखारी। नहीं मैं अम्मी, अम्मी
मैं इद्दत में हूँ फारिस, एहतियात किया करो।
अपने बेटे से कैसा बर्ताव?
वो तो अपना कुछ भी किसी गरीब के साथ शेयर करने को तैयार नहीं, वो नहीं बांटना चाहता, किसी यतीम के सर पे हाथ नहीं रखना चाहता।
आपने भी तो रखा था ना फारिस के सर पे हाथ, आप उसको ये बात समझाएं।
ये मेरा अल्लाह से आखिरत का सौदा है। आज तुमने ये बात कही है, आइंदा मत कहना। इस अमानत की तुम अमीन हो और इसमें ख़यानत न करना, न मेरी ज़िंदगी में न मेरे जाने के बाद।
आप क्यों बार बार एक ही बात कर रहे हैं?
<laughs> पहली सांस के साथ ही जाने का वक्त तो मुकर्रर हो ही जाता है। ये तो उसका शुक्र है उस मालिक का जिसने इतनी लंबी ज़िंदगी अता फरमाई, सब कुछ नवाजा, दूसरों के काम करने की तौफीक अता फरमाई। और क्या चाहिए?
बहस मत करो फारिस, चले जाओ।
मगर क्यों? क्योंकि मैं नेपाल को। अम्मी
फारिस।
समझ गया, सब समझ गया। इतना बड़ा गुनाह किया, एक, एक इंसान को मार दिया, मैं तुम्हें भी मार डालूंगा।
मार डालो, मार दो। जहाँ एक कत्ल किया वहां एक और सही।
ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला।
मेरे हाल पे हंस रही हो ना तुम। ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, सिर्फ तुम्हारी वजह से।
मेरी वजह से?
हाँ, तुम्हारी वजह से। एक शरीफ इंसान की जान ले ली, एक नेक इंसान को मार डाला। मैं मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें भी मार दूंगा। तुम्हारी वजह से सब कुछ हुआ है, तुम्हारी वजह से मैंने एक इतना बड़ा गुनाह किया, एक, एक इंसान को मार दिया, मैं तुम्हें भी मार डालूंगा।
मार डालो, मार दो। जहाँ एक कत्ल किया वहां एक और सही। मैं तो इसलिए हंस रही हूँ कि जिस जायदाद के लिए इतनी मेहनत की, कत्ल तक किया, वो तो फिर भी हाथ नहीं आई। मार दो।
पलकों पे ठहरा है ये दर्द गहरा है, हर रास्ते पे मात है।
अब्बू कहाँ ढूंढूं मैं आपको?
जो समंदर है खतरे बराबर है, तू जो मेरे साथ है।
अब्बू कहाँ ढूंढूं आपको? आपसे, हाँ आप आपसे माफी मांग दे मुझे अब्बू। अब्बू, हाँ अब्बू,
तेरी रहमत के साए से मैं कैसे बदगुमा जाऊं, अगर तू भी ना मेरा हाथ थामे तो कहाँ जाऊं।
अब्बू मुझे माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए मुझे। आपकी जान ले ली मैंने, क्यों किया ये, क्यों क्यों किया?
बस इतना सा करम कर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे
अरे मुझे तो ये तक नहीं पता कि तेरा तेरा बाप कौन है, तेरी माँ कौन है, और अपने परवरिश करने वाली की मैंने जान ले ली। अरे क्यों उठा कर लाया आप मुझे? छोड़ दे। अब्बू अब्बू अब्बू।
तेरे करम के सदक़े मेरी जबीं के सजदे करते हैं तुझसे इल्तिजा। तेरा साइल खड़ा है अर्ज़ियाँ ये लेके आया है, नदामत से भरी आंखें हैं दो आंसू भी लाया है। बस इतना सा करम कर दे मेरे मौला, ये दिल Ahsaas से भर दे मेरे मौला।